नवरात्रि शुरू हो चुके हैं और नवरात्रों में Kuttu ke Aate की पकौड़ी ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति आपका स्वागत करती हूँ मेरे इस Jyoti ki Rasoi में। आज हम अपनी रसोई में बनाने जा रहे हैं आलू और Kuttu ke Aate की कुरकुरी पकौड़ी, जिसको खाने के बाद आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि क्या व्रत के लिए भी इतनी टेस्टी और कुरकुरी पकौड़ी बन सकती है। तो चलिए हम अपनी Kuttu ke Aate की पकौड़ी बनाना शुरू करते हैं। लेकिन फ्रेंड, इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आपको सबसे पहले कच्चे आलू लेने हैं और इसे छीलकर अच्छे से साफ़ कर लेना है। जब हमारे सारे आलू छिल जाए तब हमें अपने आलूओं को इस तरीके से पतले पतले लेयर में कट कर लेना है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। आपको अपने सारे आलू इसी तरीके से पतले पतले लेयर में कट करके तैयार कर लेने हैं। अगर आप अभी पकौड़ियाँ बनाने जा रहे हैं तो आप इसे इसी तरीके से कट करके रख लें, लेकिन अगर आप इसे प्रिपेयर करके रखना चाहते हैं तो आप इस आलूओं को पानी में डालें ताकि जो हमारे आलू हैं वो काले ना पड़ जाएं। साथ ही हम थोड़ी सी हरी मिर्च काट लेंगे और थोड़ी सी हरी धनिया भी कट करके रख लेंगे। अब हम अपने अगले प्रोसेस पे चलते हैं। इसके लिए हमें एक बड़ा सा बाउल लेना है और इसमें हम डालेंगे लगभग दो कप Kuttu का आटा और इस Kuttu ke Aate में हम ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और बारीक कटी हुई हरी धनिया, जो कि हमने पहले से ही कट करके रखी हुई है। स्वाद अनुसार व्रत का नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा ही हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ जीरा। ये जीरे का पाउडर ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे ना डालें। और अब हम इस आटे में डालेंगे अपने बारीक कटे हुए आलू, जो कि हमने पहले से ही चॉप करके रखी हुई है। सारे आलू डालने के बाद आपको अपने हाथों से ही इस सारे Kuttu ke Aate को आलू में अच्छे से मिक्स करना है। अपने आलू और Kuttu ke Aate को आपस में मिलाते हुए इसे अच्छी तरीके से मार लें। अगर आपको इसमें पानी की नीड होती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर भी मार सकते हैं। आपको पानी डालते हुए आलू और Kuttu ke Aate को अच्छे तरीके से मारकर इसका अच्छा सा एक डो बनाकर तैयार कर लेना है। थोड़ी देर बाद ही हमारे आलू और Kuttu ke Aate अच्छी तरीके से मिक्स होकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इस आटे की पकौड़ियाँ बनाकर इसे तेल में तलेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर गैस पे कढ़ाई रख के उसमें तेल डालकर अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम अपने Kuttu ke Aate में से थोड़ा-थोड़ा तोड़कर उसे अपने हाथों पर ही प्रेस करके पकौड़ी की शेप देनी है और इसे गरम तेल में डाल देना है।
आपको अपने सारे आटे की इसी तरीके से पकौड़ी डालकर अपने कढ़ाई में अच्छे से तल लेनी है। आपको इसे बीच में पलटते हुए इस पकौड़ी को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। दोस्तों, ये आलू और Kuttu ke Aate ki pakodi खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। ये खाने में बहुत ही कुरकुरी और क्रंची होती है और इसे नवरात्रों में तो हर घर में बनाया जाता है। थोड़ी देर बाद ही हमारी सारी पकौड़ियाँ तलकर तैयार हो चुकी हैं। अब आप इसे तेल से बाहर निकालें। आपको ये देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये हमारी कच्चे आलू और Kuttu की पकौड़ी कितनी कुरकुरी और क्रंची है। आप इस पकौड़ी को दही और चटनी के साथ खा सकते हैं। अगर आप चाहें तो आलू टमाटर की व्रत वाली सब्जी बनाकर भी इस पकौड़ी के साथ खा सकते हैं। ये आलू टमाटर की सब्जी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड, एक बार आप मेरे तरीके से बताए हुए आलू और Kuttu ke Aate ki pakodi ज़रूर बनाएं। I am sure आपको ये पकौड़ी बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। I am sure आपको आज की ये मेरी आलू और Kuttu ke Aate ki pakodi की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।